Hello everyone and welcome to learn everything. अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, क्योंकि आने वाली वीडियोस में मैं आपको पूरा एनसीईआरटी सिलेबस कराने वाली हूँ। तो आज की इस वीडियो में मैं क्लास सेवन की पोएम ट्रीज़ को एक्सप्लेन करूँगी। इस पोएम को लिखा है शेरले बाउर ने। इस पोएम में पोइट ने पेड़ों से होने वाले फ़ायदों के बारे में बताया है। अब हम इस पोएम को पढ़ेंगे और ये जानेंगे कि पोइट ने पेड़ों से होने वाले किन किन फ़ायदों के बारे में इस पोएम में बताया है। तो चलिए बिना वक्त गवाए इस पोएम को शुरू करते हैं। ट्रीज़ आर फॉर बर्ड्स. यहाँ पे जो पोइट है वो हमें पेड़ों के फ़ायदे के बारे में बताते हैं। अब वो पहली लाइन में कह रहे हैं जो पेड़ है वो पक्षियों के लिए है, क्योंकि जो पक्षी हैं वो उसमें अपना घोंसला बनाते हैं। ट्रीज़ आर फॉर चिल्ड्रन. जो पेड़ हैं वो बच्चों के लिए है। Trees are to make tree houses in. और पेड़ का इस्तेमाल कई बार घर बनाने के लिए भी किया जाता है। Trees are to swing swings on. और पेड़ का इस्तेमाल कई बार बच्चे झूला डालने के लिए भी करते हैं। Trees are for the wind to blow through. और पेड़ों से हमें हवा भी मिलती है। Trees are to hide behind in hide and seek. और बच्चे पेड़ों के पीछे लुका छिपी का खेल खेलना भी पसंद करते हैं। Trees are to have tea parties under. और पेड़ इसीलिए होते हैं ताकि हम उसके नीचे टी पार्टी यानी कि चाय की पार्टी कर सके। Trees are for kites to get caught in. और पेड़ इसीलिए होते हैं ताकि उसमें पतंग फंस सके। Trees are to make cool shade in summer. कई बार गर्मियों में पेड़ों से हमें छाया भी मिलती है। Trees are to make no shade in winter. और कई बार सर्दियों में पेड़ छाया नहीं बनने देते हैं। Trees are for apples to grow on and pears. और हम पेड़ इसलिए उगाते हैं ताकि पेड़ों से हमें सेब और नाशपाती जैसे फल मिल सके। Trees are to chop down and called timber. और कई बार हम पेड़ों को अपने फ़ायदे के लिए काटते भी हैं ताकि हम उसकी लकड़ी से फर्नीचर बना सकें। Trees make mothers say what a lovely picture to paint. और कई बार पेड़ों को देखकर माँ ऐसा कहती है कि कितना सुंदर दृश्य है, मैं इसे अपने चित्र में बनाना चाहती हूँ। Trees make father say what a lot of leaves to rake this fall. और कई बार पिता ऐसा कहते हैं कि कितनी सारी सूखी पत्तियां हैं, मैं इसे इकट्ठा करना चाहता हूँ। तो यहीं पे ये पोएम समाप्त होती है। अब आगे मैं इसके क्वेश्चन आंसर कराऊंगी। वर्किंग विद द पोएम का question number one, what are the games और human activities which use trees और in which trees also participate. तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है वे कौन से खेल हैं या ह्यूमन एक्टिविटीज़ हैं जो पेड़ों का इस्तेमाल करती हैं या जिसमें पेड़ भी भाग लेते हैं। तो इसका आंसर है trees are used in games like swinging and hide and seek. They are used in many human activities. Some of them are making houses, getting shade और fire. We get our fruit and timber from the trees. The painters like to draw and paint a scenery of trees.
तो इसका मतलब है पेड़ों का इस्तेमाल झूला झूलने और छुपन छुपाई का खेल खेलने के लिए किया जाता है। इसका उपयोग कई सारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ में भी होता है, जैसे घर बनाने के लिए, छाया के लिए या आग जलाने के लिए। पेड़ों से हमें फल और लकड़ियाँ मिलती हैं और जो पेंटर हैं यानी कि चित्रकार, वो पेड़ों के दृश्य को खींचना चाहते हैं और उसका चित्र बनाना पसंद करते हैं। क्वेश्चन नंबर टू में दो सवाल पूछे गए हैं। पहला क्वेश्चन है, trees are to make no shade in winter, what does this mean? Contrast this line with the line immediately before it. तो इस क्वेश्चन में पोएम की एक लाइन दी हुई है, पेड़ सर्दियों में कोई छाया नहीं बनाते हैं, इसका क्या मतलब है? तो आपको इसका आंसर इस पोएम की इस लाइन से पहले वाली लाइन के साथ तुलना करके बताना है। इसका आंसर है, it means that there are also those trees that give no shade and so it's a pleasure to be with them during winter. तो इसका मतलब है ऐसे बहुत से पेड़ हैं जो छाया नहीं देते हैं और इसलिए सर्दियों के दौरान उनके साथ रहना बहुत खुशी की बात है। क्वेश्चन नंबर टू का दूसरा सवाल है, trees are for apples to grow on और pears, do you agree that one purpose of a tree is to have fruit on it और do you think this line is humorous? तो इस क्वेश्चन में पोएम की एक लाइन दी हुई है कि पेड़ों को इसलिए उगाया जाता है ताकि पेड़ों से सेब और नाशपाती मिल सके। क्या आप इस बात से सहमत हैं कि पेड़ों का उद्देश्य सिर्फ फल लगाना है, या आपको ये बात हास्यप्रद लगती है यानी कि हंसी दिलाने वाली लगती है? तो इसका आंसर है yes, it is indeed true that one important purpose of a tree is to have fruit on it, thus this line is not humorous. तो इसका मतलब है हाँ, और ये बात सच है कि पेड़ का एक महत्वपूर्ण उद्देश्य उस पर फल होना है और इस प्रकार ये जो बात कही गई है वो हास्यप्रद नहीं है यानी कि हंसी दिलाने वाली नहीं है। तो यहीं पे ये क्वेश्चन आंसर समाप्त होते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।